नमस्कार, गुड इवनिंग बेटाओं, स्वागत है आप सभी का jugal sir online classes में। तो कैसे हैं बेटाओं आप सभी लोग ऑनलाइन वाले? आ, तो बेटाओं अपना यहाँ पे आ, motor mechanic vehicle का जो है कंप्लीट ट्रेड थ्योरी चल रही है, जिसके तहत अपन आपका सेकंड चैप्टर जो है गियर एंड गियर बॉक्स पे चल रहे थे। और कल अपन ने गियर्स के बारे में पढ़ा था, उनका बेसिक या नोमेनक्लेचर अपन ने उसके अंदर ट्रांसमिशन सिस्टम पढ़ा था, या मैं बोलूं कि आपकी गियर्स की फिटिंग को अपन ने कल देखा था कि बेसिकली आप गियर्स को कैसे कैसे किस किस तरीके से आप फिट कर सकते हैं, है ना। तो उसी सीक्वेंस में अपन आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक चीज़ बताइए, मैंने गियर्स का सिद्धांत लिखवा दिया था अगर आपको, प्रिंसिपल ऑफ गियर्स। स्टार्टिंग में देखो, स्टार्टिंग जब गियर्स स्टार्ट हुआ था उसमें लीवर के सिद्धांत पर यह कार्य करता है, लिखवा दिया होगा शायद, लिखवा दिया है ना, लिखवा दिया। अब हेडिंग डालिए टाइप्स ऑफ गियर, ये इंपॉर्टेंट है, टाइप्स ऑफ गियर्स, गियर के प्रकार, बराबर है। वन बाय वन पढ़ते हैं। वैसे आपको पता है कि आपके गियर्स काफ़ी होते हैं, जैसे आपका सबसे पहले आता है स्पर गियर, फिर आपका हेलिकल गियर, डबल हेलिकल आता है, फिर आपका स्पाइरल बेवल आता है, स्पर बेवल आता है, रैक एंड पिनियन आता है, वॉर्म गियर आता है। तो इन सारे गियर्स के बारे में जानेंगे किसकी क्या स्पेशलिटी है और किसमें आ, इसके अंदर बेसिकली आपको एक्सियल थ्रस्ट के बारे में पढ़ना है। एक तो कितने टीथ कांटेक्ट में रहते हैं, किस गियर में कितने टीथ एट ए टाइम कितने कांटेक्ट में रहते हैं, वो अपन को देखना होता है, है ना। और कौन सा एक्सिस के पैरेलल टीथ रहते हैं, किस में इंक्लाइन रहते हैं, वो सारी चीज़ें तो अपन वन बाय वन क्लियर करते हैं। माउस, हाँ, गुड इवनिंग बेटा, स्टार्ट करेंगे बताओ। तो फर्स्ट आपका जो हेडिंग है या जो गियर है वो आता है आपका स्पर गियर। पहला गियर कौन सा आएगा आपका? Spur gear.
डायग्राम आपको दिखाता हूँ किस टाइप के रहते हैं आपके सारे गियर्स के। सबसे पहले आपका जो स्पर गियर आता है, अगर उसकी इमेज की बात करें अपन, तो आपका इस प्रकार का कुछ गियर रहता है स्पर गियर, जहाँ पे जो आपको दिख रहे होंगे टीथ जो है वो बिल्कुल स्ट्रेट रहते हैं, यानी आपके जो गियर की एक्सेस होती, क्योंकि ये गियर किसी शाफ्ट में फिट होगा, बताओ किसी शाफ्ट में फिट रहेगा नहीं रहेगा, है ना। तो देखो आपको अगर कोई बोले सर गियर की एक्सेस कौन सी होती है, तो ये शाफ्ट की जो एक्सेस होती है वही आपकी गियर की गियर की एक्सेस कहलाती है। तो मैं बात करूं तो यहाँ पे आपके जो टीथ होते हैं वो आपके एक्सेस के पैरेलल है नहीं है बताओ। आपकी ये तो एक्सेस है और टीथ भी तो इसी के समानांतर ऊपर निकले हुए है ना। दूसरा, आपको कोई एंगल पे नजर आ रहे हैं क्या? एंगल पे नहीं होते हैं, इंक्लाइन नहीं होते हैं, एकदम स्ट्रेट टीथ रहते हैं सारे स्पर गियर के अंदर, जो कि आप जो गन्ने का जूस निकालने वाली मशीन होती है वहां पे देखी होगी आपने, है ना, वहां पे आपके स्पर गियर ही लगे होते हैं, स्ट्रेट टीथ रहते हैं। तो लिखे इसके अंदर सबसे पहली चीज कि यहाँ पे टीथ जो होते हैं वो स्ट्रेट होते हैं और गियर एक्सिस के समानांतर होते हैं, है ना। पहली पहचान इसकी यही है कि सर इस प्रकार या इस स्पर गियर में पहला पॉइंट क्या रहेगा, स्पर गियर में टीथ, गियर टीथ है ना, दांत वाला मत समझना, ये जो दांत है इनको टीथ बोलते हैं, ध्यान रखना। गियर टीथ स्ट्रेट यानी सीधे होते हैं, है ना, स्ट्रेट।
सीधे तथा गियर अक्ष के समानांतर होते हैं, पैरेलल होते हैं, उसके के समांतर होते हैं। बराबर है, दिख रहा होगा यहाँ पे आपका जो गियर एक्सिस यानी जो आपकी शाफ्ट है जिसपे गियर को लगा रखा है उसकी एक्सिस ही आपकी गियर एक्सिस कहलाती है, तो उसके जस्ट पैरेलल होते हैं और स्ट्रेट टीथ होते हैं। बराबर है। यहाँ पे केवल एक टीथ कांटेक्ट में रहता है, मतलब अगर आप एक स्पर गियर को दूसरे स्पर गियर से कनेक्ट करते हैं तो बेसिकली पावर ट्रांसमिट केवल एक टीथ के कांटेक्ट से होता है, यानी आपका एट ए टाइम केवल एक ही टीथ कांटेक्ट में आ पाता है यहाँ पे, है ना। तो केवल एक टीथ कनेक्ट रहता है, यानी दो स्पर गियर के संपर्क में संपर्क के समय केवल एक टीथ एक टीथ एक टीथ ही कांटेक्ट में आता है, यानी उस टाइम केवल एक टीथ ही संपर्क में आता है। हर्षदीप क्या बोल रहे हो भाई? नमस्कार भाई Harshdeep. U S B device not recognised. Next आपका जो पॉइंट आने वाला है वो थोड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो स्पर गियर होते हैं ना, इनके अंदर कोई किसी प्रकार का एक्सियल थ्रस्ट नहीं होता है। अब एक्सियल थ्रस्ट क्या होता है उसको ध्यान से समझ लेना ना, मैं बता रहा हूँ एक्सियल थ्रस्ट क्या होता है। किससे समझे, कौन सा डायग्राम बताएगा ये देखो, ये आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है क्या? अब मैं सपोज करो यहाँ पे आपकी ये एक शाफ्ट से कनेक्ट होगा नहीं होगा बताओ, ये भी एक शाफ्ट से कनेक्ट होगा नहीं होगा बताओ, मान रहे हो भाई? एक शाफ्ट इधर लगी होगी, एक शाफ्ट, दो गियर लगे होंगे। अब एक्चुअल में ये पहले बता दूं स्पर गियर नहीं है, है ना, मैं केवल एग्जांपल के लिए डायग्राम लिया है। एक्चुअल के अंदर ये हेलिकल गियर है, है ना। लेकिन मेरे को एक फंडा बताना है कि मैंने बोला स्पर गियर के अंदर किसी प्रकार का एक्सियल थ्रस्ट नहीं होता है। बेसिकली दो प्रकार के थ्रस्ट होते हैं। थ्रस्ट का मतलब धक्का, थ्रस्ट यानी टॉर्क यानी धक्का। अब एक बात बताओ, अगर मैं स्पर गियर की बात करूं, अगर मैं स्पर गियर यानी एक ये गियर है और इसके साथ दूसरा स्पर गियर अगर ऐसे कांटेक्ट में है, आपको पता है पहली बात तो ये एंगल पे है ही नहीं, है ना। तो जब इनके बीच में जब ये संपर्क में आएंगे तो धक्का बिल्कुल आपके गियर एक्सिस के परपेंडिकुलर लगेगा नहीं लगेगा? जब ऐसे संपर्क में आएंगे, जैसे ये गियर है, ये गियर है, बराबर है, जब ये संपर्क में रोटेट हो रहा होगा तो केवल परपेंडिकुलर यानी इस गियर के एक्सिस के परपेंडिकुलर फोर्स लग रहा होगा नहीं लग रहा होगा, मान रहे हो इस चीज को? अब एक्सियल थ्रस्ट कौन सा होता है कि ये अगर गियर साइड में भी खिसक रहा है, अगर साइड में भी खिसक रहा है तब वो एक्सियल थ्रस्ट कहलाता है। अब स्पर गियर में नहीं होता एक्सियल थ्रस्ट, कारण क्योंकि आपके टीथ बिल्कुल स्ट्रेट होते हैं, तो स्ट्रेट होंगे तो ये स्लाइड नहीं होगा। लेकिन अगर आपका ये गियर होगा हेलिकल, तो यहां पे दिख रहे होंगे टेढ़े टेढ़े हैं, और जब ये चलेंगे तो एक इसका एक फैक्टर यानी इसका एक हिस्सा हमेशा, एक तो परपेंडिकुलर फैक्टर होता है, एक आपका पैरेलल होता है, दो चीज। जब इसके जब ये फोर्स लगा रहे होंगे एक दूसरे में से तो कुछ हिस्सा इसका बिल्कुल स्लाइड भी कर जाता है, क्योंकि देखो इंक्लाइन पे है, है ना। जब गियर थोड़ा इंक्लाइन होता है ना तो लास्ट में जाता जाता हल्का सा फटकारा मार जाएगा तो गियर हल्का सा ऐसे हो जाएगा, यानी उस जो आपकी गियर एक्सेस थी उस पर थोड़ा सा स्लाइड यानी इधर फिसलना उसका, है ना। तो इसको बोलते हैं एक्सियल थ्रस्ट, यानी गियर की जो एक्सिस है उसके अकॉर्डिंग भी उसमें कोई फोर्स लग रहा है नहीं लग रहा। तो जो स्ट्रेट टीथ होते हैं, बिल्कुल स्ट्रेट टीथ होते हैं, तो वहां पे तो कोई घटक है ही नहीं जो इधर जाने देगा इसको। ये तब होता है जब एंगल पे होता है, जैसे मान लो ऐसे एंगल पे ऐसे, तो ये हल्का सा जब लास्ट में जब संपर्क में जाएगा तो हल्का सा स्लाइड कर जाएगा उसको, जैसा कि यहाँ पे हुआ। ये आपका हेलिकल गियर है और इसमें एक्सियल थ्रस्ट होता है। मैं नेक्स्ट में आपको लिखवाऊंगा कि इसमें क्या होता है, एक्सियल थ्रस्ट होता है। कारण क्योंकि ये जब एंगल पे रहता है तो लास्ट में इंक्लाइन होगा तो हल्का सा धक्का मार देते हैं, एक्सियल थ्रस्ट हल्का सा आता है इसमें, हल्का सा मूव करता है आपकी गियर, बराबर है। वहीं जो आपके स्ट्रेट टीथ होते हैं, मान लो एक मैं इसके संपर्क में सीधा रखता हूं तो वो इधर उधर नहीं हिलने देंगे, एकदम स्ट्रेट चलेंगे, बराबर है। यानी नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखोगे, स्पर गियर में या स्पर गियर द्वारा टॉर्क ट्रांसमिशन के टाइम या के समय, यानी जब टॉर्क को ट्रांसमिट कर रहे हैं, मतलब पावर को ट्रांसमिट करेगा जब वो कनेक्ट होंगे, एक दूसरे से जुड़े हुए हों जब चल रहे हैं, तो स्पर गियर द्वारा टॉर्क ट्रांसमिशन के समय के समय अक्षीय धक्का मतलब एक्सियल थ्रस्ट के समय एक्सियल धक्का के समय किसी प्रकार का एक्सियल धक्का, एक्सियल थ्रस्ट नहीं होता है ना। ये लिखो, के समय किसी प्रकार का, ये लिखना, के समय किसी प्रकार का, किसी भी प्रकार का एक्सियल थ्रस्ट यानी अक्षीय धक्का उत्पन्न नहीं होता है, प्रोड्यूस नहीं करता है मतलब। यानी यहाँ पे जब दोनों गियर कांटेक्ट में रहेंगे उस टाइम किसी प्रकार का मूवमेंट, एक्सियल मूवमेंट नहीं होगा आपके गियर्स का, यहाँ पे कोई भी उसका पार्ट जो है उसको खिसकाएगा नहीं। अब अब आता है मुद्दा नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या मुद्दा आता है कि स्पर गियर द्वारा, जैसे दो गियर आपके इस पर, एक ये है स्ट्रेट टीथ है, एक ये गियर है, है ना, दोनों मान लो एक एक शाफ्ट से जुड़े हुए हैं, ये भी एक शाफ्ट से जुड़ा हुआ है ऐसे, मतलब एक शाफ्ट उसके बीच में निकल रही होगी। तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे आप केवल दो पैरेलल शाफ्ट से ही गियर ट्रांसमिट कर सकते हो, क्योंकि इनको आप देखो, अगर मान लो एक गियर इधर लगाओगे एक गियर लगाओगे तो आमने सामने होने चाहिए, नहीं होने चाहिए। अगर आप एक शाफ्ट यहाँ पे रख दो और एक इसके नब्बे डिग्री पे रख दो तो पावर ट्रांसमिट नहीं हो सकती। यानी इसकी कंडीशन ये है कि स्पर गियर के द्वारा केवल और केवल दो समानांतर गियर्स का लगा के ही आप पावर ट्रांसमिट कर सकते हो। इसलिए आपने गन्ने की मशीन में देखा होगा हमेशा दो समानांतर ही लगे मिलेंगे आपको वहां पे, यानी दो पैरेलल शाफ्ट के द्वारा ही, या फिर दोनों सेम प्लेन में हो, कोप्लेनर होना चाहिए, या तो आपकी दोनों शाफ्ट या दोनों गियर जो हैं एक सेम प्लेन में होने चाहिए या एक दूसरे के समानांतर होने चाहिए। परपेंडिकुलर अगर कर दिया तो गियर कांटेक्ट ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपके एक के टीथ इधर हो जाएंगे, एक के टीथ इधर हो जाएंगे, संपर्क ही नहीं बन पाएगा। बराबर है क्या? अगर मान लो मैं इस गियर से कनेक्ट करना पड़ेगा तो मेरे को एक और गियर इसके जस्ट सामने लगाना पड़ेगा। अगर मैं एक गियर को उल्टा ऐसे करके इसके सामने लगा दूं तो क्या संपर्क हो पाएगा क्या? अगर मैं इसको एक और गियर को थोड़ा सा ऐसे टिल्ट करके इधर लगा दूं तो क्या संपर्क हो पाएगा क्या? नहीं हो पाएगा। यानी सर स्पर गियर को अगर आपसे स्पर गियर का लगा के अगर पावर ट्रांसमिट करना है तो दोनों शाफ्ट को या तो पैरेलल रखो या एक ही प्लेन में कोप्लेनर होने चाहिए, ये कंडीशन है इसकी, है ना। तो इसके द्वारा आप परपेंडिकुलर दिशा में पावर ट्रांसमिट नहीं कर सकते, ये इसका एक लिमिटेशन है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना है दोनों ही। इसको तो मैं फाइव स्टार दे रहा हूं। ये पूछ सकता है कि किस प्रकार के गियर में किसी प्रकार का एक्सियल थ्रस्ट नहीं होता है, तो स्पर गियर के अंदर कोई भी एक्सियल थ्रस्ट नहीं होता है, ध्यान रखना, है ना। नेक्स्ट आपका पॉइंट ये भी इंपॉर्टेंट है कि स्पर गियर के द्वारा आप केवल समानांतर, यानी स्पर गियर से अगर आपको पावर ट्रांसमिट करनी है तो आपको दोनों शाफ्ट को या दोनों गियर को एक दूसरे के समानांतर लगाना पड़ेगा या एक ही प्लेन में लगाना पड़ेगा। क्या है, यदि स्पर गियर्स से शक्ति ट्रांसमिट करनी है तो दोनों गियर्स को या शाफ्ट को या शाफ्ट समानांतर व एक ही प्लेन, प्लेन का मतलब होता है तल, एक ही तल में होनी चाहिए, अन्यथा अन्यथा गियर्स के टीथ मैच नहीं हो पाएंगे। मैच का मतलब मिल नहीं पाएंगे, बराबर है। यानी इनको अंडरलाइन कर लेना कि आपका जो एक तो समानांतर होने चाहिए और दूसरा एक ही तल में होने चाहिए। ये कंडीशन है कि अगर आपको स्पर गियर के द्वारा पावर ट्रांसमिट करना है तो दोनों को आप समानांतर शाफ्ट पे ही लगाने पड़ेंगे और कोई ऑप्शन नहीं आपके पास। ये था आपका पहला स्पर गियर।
बराबर है। नेक्स्ट आपका सेकंड कौन सा है गियर, सेकंड हेलिकल गियर। अब कोई ये मत पूछना सर इनकी हिंदी क्या है, तो बेटा हिंदी में भी यही हेलिकल आएगा आपके, है ना। एग्जाम के अंदर कोई हिंदी नहीं आएगी इनकी, यहाँ पे वही शब्द आएंगे जो आपका यहाँ पे इंग्लिश वर्ड है ना, उसी को हेलिकल करके लिख देगा वो, है ना, जैसा वो लिखा हुआ है ऐसे लिख देगा हेलिकल। मात्रा इधर उधर हो सकती है, हो सकता है हिंदी मिस्टेक होगी मेरे से। तो कैसा होता है हेलिकल गियर, ये रहा, देखो यहाँ पे क्या कर दिया जाता है, जो टीथ एकदम स्ट्रेट थे, एकदम आपके जो गियर की एक्सिस है उसके एकदम पैरेलल थे, लेकिन यहाँ पे क्या कर दिया, इनको झुका दिया। देखो एक एंगल पे टिल्ट कर दिया इनको, बराबर है। अब देखो कोई बोले सर इससे क्या फायदा हो, देखो स्टार्टिंग के अंदर जब गियर्स आए थे तो सबसे पहले आया था अपना कौन सा, स्पर गियर। कौन सा आया था, स्पर गियर। लेकिन उसके साथ समस्या क्या थी कि वो जब कांटेक्ट में आता था तो केवल एक ही टीथ कांटेक्ट में आता है, तो जब वो कनेक्ट होता था तो एकदम से झटका लगता था। आप गन्ने की मशीन उन्होंने भी देखा होगा, झटके लगते हैं। स्पर गियर से अगर आप संपर्क करवाते हैं तो यानी आप गियर जब शिफ्ट करोगे तो गाड़ी पे झटका लगेगा एक, जो कि पहले की गाड़ी आती थी जब गियर आप भले ही कितना ही जो है CLUTCH यूज कर लो, झटके लगते थे हल्का सा, मतलब आपको फील नहीं हो भले ही चलती गाड़ी में, लेकिन उसमें क्या होता था आपके जो गियर बॉक्स है उस पर इफेक्ट पड़ता था। तो स्पर गियर जब संपर्क में आता है, क्योंकि पूरा टीथ एक साथ संपर्क में आता है, प्रॉब्लम क्या है उसके साथ कि वहां पे देखो इसके साथ एक और दूसरा इधर से गियर लगाऊंगा तो पूरा का पूरा टीथ एक बार ही संपर्क करता है, एक साथ कांटेक्ट करते हैं, इसलिए धक्का सा लगता है, झटका लगता है वहां पे, है ना। हाँ पहले की गाड़ियों में आते थे तो झटके लगते थे। अब उसको थोड़ा सा क्या किया, अपग्रेड कर दिया इन्होंने। अब क्या किया इन्होंने, इनको थोड़ा सा झुका दिया। झुका दिया क्या, अब झुकाने से हुआ क्या कि देखो ये आपका हेलिकल गियर का एग्जाम्पल है, तो अब यहां पे फायदा ये हुआ कि देखो एक तो क्या हो गया, एक से ज्यादा टीथ संपर्क में आ गए, है ना, या लगभग डेढ़ दो के आसपास आ गए, है ना, दो पूरे नहीं हो रहे लेकिन हाँ एक से ज्यादा संपर्क में आ गए। दूसरा यहाँ पे फायदा क्या होता है कि जब आपका ये वाला हिस्सा रोटेट आके आता है ना, देखो इधर से अगर मैं इस वाले डायग्राम की बात करूं, देखो जब आपका कोई दूसरा गियर यहां लगा दोगे तो उसका एक हिस्सा यहां से संपर्क में आएगा, ना कि पूरा आएगा, और जब वो थोड़ा सा आगे बढ़ेगा तब आधा आएगा, थोड़ा सा और आगे बढ़, यानी यहां पे क्या होता है कि पूरा का पूरा टीथ एक साथ संपर्क में नहीं आता है, धीरे धीरे मतलब धीरे धीरे चढ़ता जाता है एक तरीके से। ये मान के चलो यहां से संपर्क होना स्टार्ट होता है और जैसे थोड़ा सा और घूमेगा और ऊपर चढ़, वो और ऊपर वाला हिस्सा कॉन्टेक्ट में आएगा, है ना। जैसा कि ये रहा यहाँ पे, यहाँ पे आप देखोगे, देखो अगर अब मैं बात करूं ये टीथ संपर्क में आएगा, ये टीथ, तो इसका ये किनारा पहले इससे इसमें संपर्क में आएगा और फिर धीरे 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 आगे की तरफ बढ़ता है। तो इससे क्या होगा कि आपका जो झटका लगता था ना स्पर गियर में वो बंद हो जाएगा। एक स्मूथ कनेक्शन होता है यहाँ पे, बिल्कुल आराम से कनेक्ट होता है। लेकिन समस्या इसके साथ क्या होती है, क्योंकि सर आप जब टीथ को इंक्लाइन कर दोगे ना तो आपका गियर पे एक्सियल थ्रस्ट लगना स्टार्ट हो जाता है। यानी एक्सियल थ्रस्ट मतलब आपकी जो शाफ्ट है उस पर ये थोड़ा सा ग्लाइड करने लग जाता है हल्का हल्का, क्योंकि जाते जाते ये थोड़ा सा उधर धक्का मार जाता है। एक उसका जो फैक्टर होता है, एक घटक जो होता है, क्योंकि दो घटक होते हैं, एक परपेंडिकुलर एक आपका समानांतर वाला, है ना, परपेंडिकुलर और एक आपका पैरेलल, दो घटक टूटते हैं हमेशा। कोई भी कोई भी फोर्स होता है, जैसे आपने मान लो पढ़ा होगा, जैसे ये फोर्स F लगा हुआ है, तो अगर कोई बोला अगर ये एंगल थीटा पे है तो इसका ये वाला F cos theta घटक होता है और ये वाला F sine theta, दो घटक हमेशा टूटेंगे। ये आपका दो घटक है, है ना, जो एंगल वाले के साथ रहता है उसके साथ हमेशा कोस आता है, जो एंगल के साथ दूसरा आता है उसके साथ हमेशा साइन फैक्टर आता है। तो ऐसे हमें इसके जो घटक बनते हैं तो उसमें से एक घटक जो होता है वो उसके उसके समानांतर लग जाता है, यानी जो आपकी शाफ्ट होती है उसके समानांतर हो जाता है, तो उससे क्या हो, एक हल्का सा झटका उधर भी लग जाता है, धक्का लग जाता है। गौरव सिंह पवन गुड इवनिंग, नमस्कार भाई। हाँ तो समझ गए होंगे कहानी क्या है। यहां से फायदा क्या हुआ, स्मूथ एंगेजमेंट हुआ, टीथ के टूटने के चांसेस भी कम हो, उसमें टीथ टूट भी सकता है, हाँ, क्योंकि एक साथ लगता है, झटका लगता है, तो हो सकता है ब्रेक भी हो जाए। यहाँ पे स्मूथ एंगेजमेंट होता है। सबसे बड़ी बात, कोई आवाज नहीं आती, नॉइसलेस होते हैं, उसमें आवाज आती, उसमें जब गियर संपर्क में आता है तो अच्छे से आवाज आ जाती है कि हाँ भाई थोड़ी सी आवाज करता है वो, झटका भी लगता है उसमें। इसमें वो झटका भी नहीं लगता है, ना ही गियर्स आवाज करता है। लेकिन इसके साथ समस्या क्या आ गई, क्योंकि टीथ को इंक्लाइन कर दिया तो एक फैक्टर जो है वो आपका उसको एक्सियल थ्रस्ट दे जाएगा, यानी गियर की एक्सिस के तरफ एक धक्का दे जाएगा वो, तो ये क्या होगा, शाफ्ट पे हल्का हल्का इधर उधर हिलेगा डोलेगा, बराबर है। लिखो, तो इस गियर की क्या पहचान होती है सर कि जो हेलिकल गियर होते हैं इसमें जो टीथ होते हैं वो गियर एक्सिस से कुछ कोण पर झुके हुए होते हैं। दिख रहा है आपकी, ये गियर एक्सिस है, ये गियर एक्सिस है, इससे देखो कुछ एंगल पे ऐसे ऐसे तिरछे है, है ना। तो लिखो इस प्रकार के गियर में गियर टीथ गियर अक्ष से एक कोण पर इंक्लाइन या झुके हुए रहते हैं, पर इंक्लाइन एक कोण पर झुके हुए। अच्छा ये चीज वहां एक चीज ऐड कर लो, मैं लिखवाया नहीं शायद यहाँ पे आपको, यहाँ पे एक चीज और ऐड कर लो कि जो स्पर गियर जो होते हैं ना इसके अंदर एक टाइम एक ही टीथ, अच्छा ये तो लिखवा दिया था ना, एक ही टीथ कांटेक्ट में आता है, तो इस वजह से क्या होता है, एक तो यहाँ पे झटका लगता है, दूसरा ये जब इनका मैशिंग होती है तो उस टाइम आवाज़ निकलती है, इसमें से आवाज़ आती है ना, या नॉइज प्रोड्यूस करते हैं। तो इसको थोड़ा छोटा करके अपन यहाँ पे एडजस्ट करते हैं। क्या लिखेंगे, स्पर गियर में लिखना है, ध्यान रखना किस में लिखना है, ये स्पर गियर में। तो लिखो स्पर गियर में या के कांटेक्ट के समय झटका लगता है, साथ में नॉइस उत्पन्न करता है।
वहीं हेलिकल गियर के अंदर ये चीज़ खत्म हो गई, लेकिन उसके संग, उसके साथ एक नई समस्या क्या आ गई कि उसमें एक्सियल थ्रस्ट जो है वो मिलता है। ये पानी की बोतल भर लाओगे क्या बेटा? बिल्कुल मिलेगा पवन इंदुकर, पी डी एफ बिल्कुल मिल जाएगा आपको, पी डी एफ मिलेगा ऐप पर, है ना। जो अपना Jugal sir online classes app है उस पर आपको पी डी एफ मिलेगा, बराबर है, पी डी एफ आपको वहां मिलेगा। तो बढ़ते आगे, तो ये था पहला आपका स्पर गियर अपन ने पढ़ा। अब है आपका हेलिकल गियर। तो हेलिकल गियर की अगर मैं बात करूं तो सर यहाँ पे जो गियर के टीथ होते हैं वो एक पर्टिकुलर एंगल पर झुके हुए होते हैं। उससे फायदा क्या होता है कि एक तो एट ए टाइम एक से ज्यादा गियर कांटेक्ट में आते हैं, दूसरा गियर का पूरा टीथ एक साथ कांटेक्ट में ना आके उसका एक किनारा कांटेक्ट में आता है, जैसे जैसे आगे बढ़ता है फिर धीरे धीरे संपर्क बढ़ता जाता है, है ना। तो इससे क्या होता है कि एक स्मूथ एंगेजमेंट होता है और आवाज भी नहीं करता, ना ही किसी प्रकार का कोई थ्रस्ट या झटका लगता है उसमें। तो ये इसका एक बेनिफिट है। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा सर कि हेलिकल गियर में एक समय एक से अधिक टीथ कांटेक्ट में रहते हैं, एक समय एक से अधिक टीथ संपर्क में रहते हैं। वहीं स्पर गियर में केवल एक ही टीथ कांटेक्ट में रहता था बताओ, और यहां पे एक से अधिक कांटेक्ट में रहते हैं। एक्सियल थ्रस्ट मिलेगा क्या बताओ? एक्सियल थ्रस्ट मिलेगा? मिलेगा। तो लिखो, जब इस गियर द्वारा टॉर्क ट्रांसमिट करते समय इस गियर द्वारा मत लिखना, इस गियर में टॉर्क ट्रांसमिट करते समय अक्षीय धक्का यानी एक्सियल थ्रस्ट, एक्सियल थ्रस्ट वही जो आपके गियर के जो एक्सेस हैं उसकी तरफ आपका एक घटक जो आपका फोर्स लगता है उसका एक घटक उसकी एक्सेस की तरफ भी जाता है। इस वजह से जो हेलिकल गियर के अंदर वो जो शाफ्ट होती है उस पर ये हल्का सा हिलेगा डुलेगा, यानी उधर उधर हाँ मूव करेगा, कारण इंक्लाइन पे है तो आपके जब ये जाता जाता जो है उधर की तरफ एक धक्का मार के जाएगा इसको, है ना। तो इस गियर में टॉर्क ट्रांसमिट करते समय एक्सियल थ्रस्ट मिलता है, एक्सियल थ्रस्ट मिलेगा। अब नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूं, अच्छा यहाँ पे जब गियर के द्वारा पावर ट्रांसमिट की जाती है तो बताइए कि शाफ्ट दोनों समानांतर होनी चाहिए या परपेंडिकुलर भी चलेगी या प्लेन अलग हो सकता है, क्या बताओगे बताओ? बिल्कुल सही बात है, है ना। देखो इस गियर में आप परपेंडिकुलर नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, बराबर है, यानी समानांतर होनी चाहिए, लेकिन आप हल्का सा एंगल चेंज कर सकते हैं, यानी आप प्लेन चेंज कर सकते हैं, नॉन कोप्लेनर होना, यानी गैर अगर अक्षीय भी है या गैर समतलीय है, मतलब क्योंकि एंगल है ना, तो इसको अगर आप हल्का सा देखो समानांतर तो होनी चाहिए आपके जो ए, एक और शाफ्ट ढूंढो रे, कुछ है क्या ऐसा, पेन दो, वो पेन देना मेरे को। देखो अगर ये दो शाफ्ट आपकी बराबर है, इस पे एक स्पर गियर लगा हुआ है, कौन सा स्पर गियर, इस पे भी एक स्पर गियर लगा हुआ है, तो यहां पे जब ये कांटेक्ट में आएंगे तो एक दूसरे के बिल्कुल सेम प्लेन, प्लेन का मतलब इस ये ये मेरा प्लेन है, ये मेरा हाथ जो है प्लेन है, तो इनमें एक प्लेन में रहेंगे ना, एक प्लेन में रहेंगे ना तभी कांटेक्ट हो पाएगा, एक दूसरे के समानांतर भी और एक साथ एक ही प्लेन में होने चाहिए। लेकिन यहां पे क्या है कि यहां पे टीथ जो है हल्के से क्या होते हैं, एंगल पे होते हैं, तो समानांतर तो होना चाहिए लेकिन थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलेगा। अगर प्लेन चेंज भी कर दो, मान लो ये यहाँ पे है, मान लो मैं मेरे हाथ प्लेन है दोनों की बात करूं, और ये यहाँ पे है हल्का सा ऊपर है, चल जाएगा क्योंकि एंगल पे, या थोड़ा सा तिरछा भी कर दे अपन इसको तो भी चल जाएगा, चल तो जाएगा, हालांकि प्रॉब्लम करेगा, पूरी पावर ट्रांसमिट नहीं कर पाएगा लेकिन चल जाएगा।
तो इसके अंदर प्लेन सेम होना जरूरी नहीं है, है ना। तो लिखो इसका पॉइंट, समझ गए बताओ, नहीं समझे तो लिखो हेलिकल गियर में, यानी हेलिकल गियर द्वारा पावर ट्रांसमिट करनी है तो द्वारा है तो दोनों गियर शाफ्ट एक दूसरे के क्या होनी चाहिए, समानांतर, एक दूसरे के समानांतर होना आवश्यक है, कंपलसरी है, पर एक ही तल में होना आवश्यक नहीं है। पर परंतु परंतु एक ही तल बोले तो प्लेन, एक ही तल में होना आवश्यक नहीं है। ये मैं अपनी लैंग्वेज में लिखवा रहा हूँ, किताब की लैंग्वेज में थोड़ा मुश्किल होगा, इसलिए अपनी लैंग्वेज में सिंपल सा फंडा ये है कि सर इसके द्वारा अगर पावर ट्रांसमिट करनी है, किसके द्वारा, हेलिकल गियर के द्वारा, तो आपकी दोनों जो गियर शाफ्ट होंगी वो एक दूसरे के समानांतर होनी चाहिए, बराबर है, लेकिन एक ही प्लेन में हो ऐसा जरूरी नहीं है, है ना। यहाँ पे आप प्लेन चेंज कर सकते हो, यानी उन देखो समानांतर कब कहलाती है, देखो ये भी समानांतर कहलाती है और हल्की सी ऊपर हो जाएगी तो भी एक दूसरे के समानांतर ही है ना।
अब हेलिकल गियर जब संपर्क में आता है तो किसी प्रकार का साउंड या नॉइस नहीं उत्पन्न करता है, ना ही किसी प्रकार का अपन को थ्रस्ट मिलता है यानी झटका लगता है। तो लिखो हेलिकल गियर, हेलिकल गियर्स जब संपर्क में आते हैं आते हैं तो सारा टीथ, या आप ऐसे लिखो आता है तो टीथ का ग्रेजुअल एंगेजमेंट होता है, ग्रेजुअल कांटेक्ट, यानी ग्रेजुअल का मतलब होता है धीरे धीरे संपर्क, एक साथ संपर्क ना होके पहले एक किनारा कांटेक्ट में आता है फिर धीरे धीरे आगे उस पर ग्लाइड करता है वो, है ना। तो टीथ का ग्रेजुअल कांटेक्ट होने से किसी प्रकार का झटका व वह नॉइस उत्पन्न नहीं होते हैं। अब इसमें से इम्पोर्टेंट पॉइंट कौन सा है? ये वाला, थ्री स्टार लगा लेना इसको। अच्छा वो एक एक पॉइंट तो अपन भूल ही गए, कौन सा कौन सा भूल गए? हाँ, एक्सियल थ्रस्ट मिलता है, लिख लिया लिख लिया, ये भी इंपॉर्टेंट है ना, लिख लिया। ये वाला पॉइंट था आपका कि यहाँ पे एक्सियल थ्रस्ट मिलता है ना। दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है, हेलिकल गियर के अंदर एक्सियल थ्रस्ट मिलता है, है ना। और नेक्स्ट आपका कौन सा पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि हेलिकल गियर में दोनों शाफ्ट एक दूसरे के समानांतर होनी चाहिए, ये कंडीशन है, और एक ही प्लेन में हो ऐसा जरूरी नहीं है। आगे बढ़े तो ये थे आपका दो गियर कंप्लीट हो चुके हैं, ध्यान रखना है ना, और जाके रिवाइज जरूर करना मेहरबानी करके, अदरवाइज हवा नहीं लगेगी। फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो क्या बेटा ये?
कॉलेज में कुछ नहीं बताया था। नंबर तीन कौन सा आता है? हेरिंगबोन। ये नाम कम सुना होगा, हेरिंगबोन गियर। इसी गियर को एक और नाम से बुलाते हैं, double helical gear, double helical gear. Hindi की बात करें, हेरिंगबोन गियर या डबल हेलिकल, बराबर है हेरिंगबोन। ये नाम जरूर ध्यान रखना, आ सकता है, थोड़ा सा अजीब नाम है इसलिए ज्यादा पूछा जाता है। अगर मैं अभी अभी मैंने ए, ए, कौन सा पढ़ा था, हेलिकल, है ना। अगर मैं हेलिकल को डबल अटैच कर दूं, डबल हेलिकल का मतलब एक इधर उसके साथ, जैसे ये वाला इस एंगल पे, दूसरा वाला इसके जस्ट अपोजिट एंगल पे इधर लगा दूं, तो वो डबल हेलिकल कहलाता है। कैसे, देखो ये रहा, देखो। अच्छा, यहाँ पे क्या होता है कि टीथ जो होते हैं वो एक एंगल पे होते हैं, लेकिन स्ट्रेट होते हैं, बिल्कुल स्ट्रेट होते हैं, इंक्लाइन नहीं है यहाँ पे, ध्यान रखना। देखो मैं एक साथ लेता हूं तभी समझ में आएगा। ये ये था आपका हेलिकल गियर, ये था आपका हेलिकल गियर। देखो इस गियर में क्या है, टीथ का देखो स्ट्रेट टीथ नहीं है, बिल्कुल झुकता जा रहा है, झुकता जा रहा है, यानी ये टीथ अपने एक्सिस पे भी झुकता जा रहा है। यहाँ पे टीथ एकदम स्ट्रेट है, गियर एक्सिस से तो एक एंगल पे झुका हुआ है, लेकिन ये स्ट्रेट अगर खुद बात करूं तो इधर से टीथ है और इधर से इसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में एक और टीथ लगा दिया जाता है, स्ट्रेट, वो भी इससे जस्ट अपोजिट और वो भी उल्टे एंगल का, दो टीथ को ऐसे बिल्कुल जस्ट अपोजिट लगा दिए जाते हैं। बस फर्क एक ध्यान रखना, ये हेलिकल गियर में टीथ इंक्लाइन होता है अपनी एक्सिस पे भी, गियर एक्सिस से भी और अपनी खुद की एक्सिस से भी इंक्लाइन है। यहाँ पे गियर एक्सिस से तो इंक्लाइन है लेकिन खुद के एक्सिस पे इंक्लाइन नहीं है, एकदम स्ट्रेट टीथ है, दिखाई दे रहा होगा जहां तक मेरा मानना, टीथ एकदम स्ट्रेट है। यहाँ पे टीथ देखो तो हल्का हल्का कर्व लेता जा रहा है, इस चीज को समझना। यहाँ पे टीथ हल्का हल्का कर्व लेता हुआ जा रहा है, यहाँ पे टीथ एकदम स्ट्रेट देखने को मिलेंगे आपको। डबल हेलिकल या हेरिंगबोन गियर की मैं बात करूं, बराबर है। तो मैं इसको हटा दूं, आप समझ गए होंगे ये चीज, है ना। तो ये चीज मैं अभी लिखता हूं, अब समय हो गया, अभी एक बार इसको समझ लेते हैं, फिर इसको कल लिखेंगे। अब अगर मैं इस टीथ की बात करूं तो यहाँ पे एकदम स्ट्रेट टीथ होते हैं, लेकिन गियर एक्सिस से सर कुछ एंगल पे रहते हैं, है ना। वैसे टीथ स्ट्रेट है बट गियर एक्सिस से कुछ एंगल पे है। अगर इस गियर एंगल से गियर के समानांतर होता तो ये टीथ एकदम ऐसा हो जाता, बराबर है, लेकिन एंगल पे है। अब एक बात बताओ, यहाँ पे एट ए टाइम एक से ज्यादा टीथ कॉन्टेक्ट में रहेगा नहीं रहेगा? रहेंगे, है ना, क्योंकि झुका हुआ है, तो एट ए टाइम एक से ज्यादा कॉन्टेक्ट में या संपर्क में टीथ रहने वाले हैं, बराबर है यहाँ तक। सेकंड, यहाँ पे एक्सियल थ्रस्ट मिलेगा नहीं मिलेगा? मिलेगा। कैसे सर? आपका जो शाफ्ट है, ये आपका गियर का शाफ्ट है, ये आपका सेकेंडरी शाफ्ट है। अब जब ये ग्लाइड होगा इस पे, है, बिल्कुल सही बोला आपने, बहुत बढ़िया। एक्चुअल में आ, मेरे दिमाग में हेलिकल ही चल रहा था, डबल हेलिकल है, हेलिकल नहीं है, डबल हेलिकल है। इधर से जो थ्रस्ट मिलेगा मिलेगा जरूर, लेकिन इधर वाले जो टीथ हैं वो उसको काउंटर कर देते हैं। बिल्कुल सही बोला आपने कि इधर हालांकि एक्सियल थ्रस्ट होता है लेकिन काउंटर अटैक की वजह से वो न्यूट्रलाइज हो जाता है एक तरीके से। कैसे? जब ये चलेगा तो इधर से जो थ्रस्ट मिलेगा हल्का सा, उतना ही टाइम, क्योंकि उधर से दूसरा टीथ भी तो संपर्क में आ गया, तो वो उसको वापस इधर कर देगा। तो एक तरीके से ओवरऑल कंक्लूजन ये निकलता है कि सर इसके अंदर कोई एक्सियल थ्रस्ट नहीं मिलेगा। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, है ना। मैं हेलिकल का दिमाग में था तो आपने करेक्ट किया, है ना, माफी चाहूंगा उसके लिए। तो ये चीज ध्यान रखना कि यहाँ पे किसी प्रकार का एक्सियल थ्रस्ट नहीं मिलेगा। हालांकि प्रैक्टिकली होता है लेकिन वो काउंटर कर दिया जाता है, दबा दिया जाता है, क्योंकि साइड में ये जिस ये अगर थोड़ा सा इधर खिसकाएगा तो उधर वो भी तो संपर्क में है, वो उसको इधर खिसकाएगा, तो ओवरऑल इफेक्ट खत्म हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो आपका गियर पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। बहुत बढ़िया, है ना। इसके अलावा यहाँ पे आ, वन टीथ हो गया, बिल्कुल सही बात है, न्यूट्रलाइज एक्सियल थ्रस्ट, यानी एक्सियल थ्रस्ट नहीं होता है। अब एक बार बताओ, यहाँ पे पैरेलल शाफ्ट के लिए यूज कर सकते हैं क्या इसको? बताओ, इसमें पैरेलल शाफ्ट होनी चाहिए या एंगल पे भी हो सकती है? नहीं हो सकती, एकदम पैरेलल, जैसे स्पर गियर में था ना, सेम केस बनेगा यहाँ पे। अगर इधर काउंटर टीथ नहीं होता ना तब तो मैं एक एंगल पे झुका सकता था। आप बोलोगे सर अभी आपने बोला था हेलिकल गियर में तो समानांतर तो होने चाहिए, तो ये डबल हेलिकल है, यहाँ पे बिल्कुल समानांतर तो होना चाहिए। लेकिन आपने थोड़ी देर पहले भी बताया था कि सर ये वाला और ये वाले का प्लेन चेंज कर सकते हैं, कारण क्योंकि एक एंगल पे है तो वो एंगल थोड़ा बहुत जस्टिफाई कर लेगा। लेकिन इसके साथ प्रॉब्लम क्या है कि अगर मैं अगर प्लेन चेंज कर दूं तो इधर का टीथ तो एडजस्ट कर लेगा लेकिन उधर वाला नहीं करेगा।
तो कांटेक्ट नहीं हो पाएगा, वो बिल्कुल दूर हो जाएगा। इधर तो का संपर्क में हो जाएगा लेकिन वो बहुत दूर हो जाएगा, वो संपर्क ही नहीं कर पाएगा, है ना। या मैं बोलूं कि आपके गियर के फेस टच करने लग जाएंगे, आमने सामने लड़ाई होने लग जाएगी एक तरीके से। अगर मैं इसको थोड़ा सा ऊपर नीचे कर दूं, यानी आप ऐसे समझो कि मैं थोड़ा सा इधर कर दूं इसको, है ना, ऐसे तिरछा लगा दूं, तो इधर वाला एक संपर्क में आ जाएगा तो दूसरा संपर्क में नहीं आएगा, है ना। तो क्योंकि आपके जस्ट अपोजिट होते हैं, जस्ट अपोजिट होते हैं, तो ये इसके अंदर यानी आपकी जो प्लेन है वो बिल्कुल समानांतर भी होने चाहिए और एक ही प्लेन में होने चाहिए, एक ही तल में होना चाहिए, जैसा कि किसमें था, स्पर गियर में, जैसा कि स्पर गियर में था। सेम कंडीशन लगेगी यहाँ पे, बिल्कुल पैरेलल भी होने चाहिए और एक ही प्लेन में होने चाहिए, तभी संपर्क कर पाएंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे। बताओ बराबर है? ठीक है बेटा, आज का समय हो गया है, बाकी अपन कल कंटिन्यू करते हैं। आज के लिए इतना ही है, thank you so much. कल अपन अब आ, ये वाला गियर कंप्लीट करेंगे, इसके अलावा स्पाइरल बेवल गियर आएगा, एक स्पर बेवल गियर, स्पाइरल जो कि आपके गियर डिफरेंशियल में लगा होता है, ध्यान करना डिफरेंशियल में वही लगा मिलेगा आपको ना। Rack and pinion mechanism use करेंगे जो कि आपकी लेथ मशीन में लगी होती है। वॉर्म गियर का अपन आ, कल चार पांच तीन या चार गियर और पढ़ेंगे ना, उसके बाद फिर आपका गियर ट्रेन आ जाएगा और फिर गियर बॉक्स स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, सर को बोलना क्लास चेंज कर देंगे।